पंजाब चुनाव के लिए शिरोमणी अकाली दल का बहुत बड़ा सियासी दाओ पंजाब में अकाली दल बीएसपी के साथ मिलकर लड़ेगा विधान सवा का चुनाओ करीब 25 साल के बाद पंजाब की राजनीती में ये सियासी प्रयोग दोहराया जा रहा है एंडिये चोड़ने के बाद शिरोमणी अकाली दल पंजाब में बहुजन समाज पार्टी के साथ हाथ मिला रहा है अकाली दल और बीएसपी के गठवंदल का शैनिवार को चंडिगड में अलान होगा पंजाब में करीब 30 फीजदी दलित वोट माना जाता है जिसको देखते हुए सुख्वीर बादल ने ये बड़ा सियासी दाओ खिला है 1996 का लोकसवा चुनाव अकाली दल और बीएसपी दोनों मिलकर लड़े थे तब बीएसपी के सुप्रीमो कांशी राम पंजाब से चुनाब जीते थे पंजाब में थमती नहीं दिख रही कॉंग्रेस की कल है अब पंजाब कॉंग्रेस के अध्यक्ष सुनील जाखर ने इस्तीफे की पेशकश की है पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंग और नबजोट सिंग सिद्धू के बीच जारी स्यासी खींचतान का आसर दिख रहा है आज खुद पंजाब कॉंग्रेस अध्यक्ष सुनील जाखर ने इस्तीफे की पेशकश कर डाली है जाखर ने ये भी कबूला कि सिद्धू को उनके कद के हिसाब से जगह मिलनी चाहिए पंजाब का जगड़ा सुलजाने के लिए कॉंग्रेस ने जो कमेटी बनाई थी उसकी रिपोर्ट में भी पंजाब कॉंग्रेस अध्यक्ष को हटाने की पैर भी की गई है वो रिपोर्ट कल ही कॉंग्रेस हाई कमान को सौंपी गई है क्या बिहार में एंडिये के भीतर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है एंडिये के नेता जीतनराम मांजी और दूसी तरफ महागडबंदन के नेता तेजपरताब यादव के बीच हुई मुलाकात ने इन अटकलों को हवा दे दी है लालुक साद यादव के बड़े बेटे और आरजेडी नेता तेजपरताब जीतनराम मांजी से मिलने उनके घर पहुंचे लालुका आज जन दिन है लेकिन मांजी और तेजपरताब के बीच करीब एक घंटे की इस मुलाकात ने नई अटकलों को जन दे दिया है मांजी की पार्टी ने इस मुलाकात को नीजी बताया है खुद जीतनाम मांजी ने तेजपरताब से मुलाकाद के बाद कहा कि किसी राजनितिक मुद्दे पर उनकी बातचीत नहीं हुई है जीतनाम मांजी ने भले ही तेजपरताब के साथ इस मुलाकाद को निजी बताया है लेकिन आरजेडी ने सरकार बचाने की चुनौती एंडिये को देती है वारानसी में 125 साल के बाबा शिवानन ने कोरोना की वैक्सीन लगवा कर पेश की है अनूठी मिसाल बाबा शिवानन को टीके का पहला डोस दिया गया है 125 साल के बाबा शिवानन वारानसी के दुर्गाकुंड छेतर के रहने वाले हैं उन्होंने कोरोना की वैक्सीन दुर्गाकुंड शहरी प्राथमिक स्वास्त केंद्र पर खुद जाकर लगवाई बाबा शिवानन कोविड-19 टीका करण कारेकरम का हिस्सा बने और दावा ये किया जा रहा है कि पहली डोस लगवाने वाले देश के सबसे उम्रदराज व्यक्ति हैं इस से पहले 36 गड़के सागर जिले की तुलसी भाई को 118 साल की उम्र में कोरोना की वैक्सीन लगाई गए थी पहरहार टीका लगवाने वाले बाबा शिवानन और टीका लगाने वाली टीम दोनों ही पेहत उत्साहित हैं यूपी के सीम योगी आदितिनाथ आज पीम नरिंद मोदी से मिले और फिर बीजेपी अध्यक जेपी डंडा से पर सवाल ये है कि मुलाकात हुई तो फिर बात क्या हुई इससे पहले कल दिल्ली पहुँचने के बाद सबसे पहले ग्रह मंतरी अमित शा से योगी की बात चीखी दिल्ली में मैरासन मेटिंग चल रही है लेकिन बीजेपी का कोई नेता मूँ खोलने के लिए तैयार नहीं है हलांकि कयास लग रहे हैं कि योगी ने पीम मोदी को यूपी में अपने काम की रिपोर्ट दी साथ ही बड़ा अपडेट ये कि यूपी में योगी के मंतरी मंडल में नए चेहरे शामिल हो सकते हैं हलांकि यूपी की इस सियासत पर विपक्ष का दावा कुछ ऐसा है पिछले कई दिनों से लगातार खबरे हैं कि योगी जी और मोदी जी के बीच में मनमडाव है पिछले कई दिनों से इसी विवात को लेखे उप्तर प्रदेश और देश के सभी अत्वावों में चैनलों में खबरे दिखाई जा रहे यूपी में विधानसभाद चुनाव की सरगर्मिया तेज हुई बीजेपी में हलचल बढ़ने के साथ ही छोटे दल भी सक्रिय हो गए है बीजेपी में राजनेतिक महौल गर्माने के साथ ही यूपी की छोटी पार्टियों के विदिन लोटने के आसार दिख रहे हैं गुरुवार को ही अपना दल की प्रमुक अनुप्रिया पटेल ने अमिशाह से मुलाकात की थी माना जा रहा है कि अनुप्रिया ने खुद के लिए केंद्री मंट्री मंदल में और पती के लिए यूपी सरकार में जगह की दिमान रखी है 2017 में अनुप्रिया की पार्टी के नौ विधायक जीते थे गुरुवार को ही निशाद पार्टी के प्रमुक डॉक्टर संजर निशाद और उनके सांसद बेटे प्रवीन निशाद ने भी अमिशाह से मुलाकात की और केंद्र राज्य में एक-एक मंत्रीपत की मांग रखी प्रमीन निशाद गोरखपूर से बीजेपी के टिकट पर पिछली बार सांसद बने थे और वर्तमान में संतकभीर नगर से सांसद है यूपी के छोटे दल जातियों की ताकत पर टिके हुए हैं प्रदेश में निशाद और पटेल जातियों की बहुतायत है ऐसे में इन जातियों का भाव चुनाव से पहले बढ़ गया है बीजेपी की शरण में आये मुकूल रॉय बीजेपी के राश्रे उपाध्यक्ष वर्तमान में मुकूल रॉय और उनके साथ उनके बेड़े अफ्रिनूल कॉंग्रेस में टीनसी सुप्रीमों के साथ शामिल हो गई ममता की पार्टी में कुछ इस तरह एक बार फिर मुकूल रॉय की वापसी हो गई करीब चार साल पहले ममता का साथ छोड़कर मुकूल रॉय बीजेपी में आये थे बीजेपी ने उन्हें पार्टी में उपाध्यक्ष बनाया था बीजेपी की टिकेट पर ही इस बार से विधान सभाद चुनाओ में मुकुलरोय कृष्ण अगर सीट से जीते थे हाला कि उनके बेटे शुखरांशू हार गए थे लेकिन विधान सभाद चुनाओ नतीजों के बाद से ही मुकुलरोय बीजेपी की बैठकों में कम दिखाई दिये और अब फिर से ममता के साथ आ गए है हम तो बीजेपी चोर के तिनमूल में आया है और अभी बंगाल में जो स्थिती हाई ये स्थिती में कोई बीजेपी चोर के बीजेपी में रहे गाले गोरतलब है कि मुकुलरोय चार साल पहले बीजेपी में शामिल हुए थे लेकिन उनका कद शुबेंदू की तरह नहीं बढ़ा जिस तरह से शुबेंदू के कद और पद को बढ़ाया गया है वो एक कारण माना जा रहा है उनकी त्रनमूल कॉंग्रस में घर बापसी का 2024 के आम चुनाओं के लिए विपक्ष ने शुरू की तैयारी पीम नरेंदर मोधी के खिलाब चहरा तलाशने के लिए शरत पवार से मिले ममता के रणनीतिकार प्रशांत किशोर लोगसबा चुनाओं में अभी भले ही तीन साल का वक्त हो लेकिन विपक्ष ने चहरा तलाशने का काम शुरू कर दिया है इस कड़ी में एंसीपी प्रमुग शरत पवार के मुंबई वाले बंगले पर चुनाओी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने मुलाकात की है सूतरों के मुताबिक कॉंग्रेस को अलग तलग करके विपक्ष का साजा मोर्चा बनाने की कोशिश की जा रही है इसलिए प्रशांत किशोर जैसे रणनीतिकार अलग-अलग दलो के निताओं के साथ मेल मुलाकात कर रहे है इस तरह से पिछले मैंने बंगाल चुनाव में ममता बैनर जी ने जबरदस जीत हासिल की उसके बाद से ही ममता बैनर जी राश्टी रहजदिती का चहरा बनने की रेस में है और हो सकता है कि पीके उनके नाम की फिल्लिंग सजाने के लिए आज ये मुलाकात कर रहे हो ओक्सिजन तो पहुंचा नहीं सके महला क्लिनिक दवा तो पहुंचा नहीं सके अब अनाज की बात कर रहे है यह भी कितना बड़ा जुम्ला है कि दिल जबने सरकार राशन माफिया के नियंद्राएं में उनके सारे फैसले और ये बात मैं बड़ी जिम्वारी से बोल रहा हूँ जैसे ही बीजेपी ने केजरिवाल सरकार पर ये गंभीर आरोक लगाए तो केजरिवाल भी एक्शन में आ गए उन्होंने टूइट किया आज लोग केंदर में ऐसा नित्रित्व देखना चाहते हैं जो पूरा दिन राजी सरकारों को गाली देने और उनसे लड़ने की भजाय सब को साथ लेकर चले तेश तब आगे बढ़ेगा जब 37 कड़ों लोग सभी राजी सरकारे और केंदर मिलकर टीम इंडिया बनकर काम करेंगे इतना गाली गलोज अच्छा नहीं दिल्ली में घर तक राशन पहुचाने की योजना पर काफी समय से विवाद है पहले किंदर सरकार की आपत्ती के बाद अर्विन केजरिवाल ने योजना से मुखमंत्री नाम हटा दिया था लेकिन किंदर ने एक बार फिर ये योजना रोक दी परदर्शिता की कमी का हवाला देकर वीजे पी इसमें राशन माफिया का कनेक्शन देख रही है जम्मू को अलग राजिका दर्जा दिये जाने की मांग तेज आज शिवसेनिकों ने प्रदर्शन कर उठाई मांग बहुत सही आतंक बात की मार जम्मू मांगे अलग सरकार इसी नारे के साथ शिवसेना ने जम्मू में प्रदर्शन किया और केंदर सरकार ने जम्मू को अलग राजिका दर्जा देने की मांग की मैं आप लोगों के मात्यम से परदान मंतरी निरेंदर मोदी जी से ग्रैम मंतरी मानियामी शाजी से अपील करता हूँ कि एक बार फिर वो जम्मू के हित के अंदर जम्मू को इंसाफ दिलाने के लिए सासी कदम उठाएं और जम्मू को अलग दर्जा जम्मू की अलग विदान सबा और जम्मू को अलग विदानी का दिकार दिये जाने चाहिए जम्मू कश्मीर में परी सीमन की रिपोर्ट आने से पहले विपक्षी दल आंदोलन तेज कर रहे हैं गुरुवार को डोगरा फ्रंट के कारिकरताओं ने प्रदर्शन किया था जम्मू रिजन में बीजेपी की अच्छी पकड़ है सबस्क्राइब यिजेपी के राजनीती को जम्मू से ही बैलेंस करती है जैपूर की राजनीती में फूटा वीडिो बम जैपूर ग्रेटर नगर नगम की निलंबित मेयर सोमया गूर्जर पर कचरा उठाने वाली कमपनी से घूस मागने का आरोप सौम्या के पती का वीडियो हुआ वाइरल हो रहे इस वीडियो की वज़े से ग्रेटर जैपुर की मेर सौम्या गुर्जर फस्ती दिख रही है आरोपै की सौम्या के पती राजा राम इस वीडियो में कच्रा उठाने वाली कंपनी बीवी जी से 20 करोड रुपे की घूस मागी गई हाला कि बीवी जी कंपनी घूस के आरोपों को खारिज कर रही है बीवी जी का कहना है कि हमारे इस दोरान किसी संस्ता या संस्ता से जुड़ी किसी व्यक्ति से लेन देन के बारे में ना बात हुई है ना कोई किसी प्रकार का लेन देन हुआ है अधिकारी की पिटाई के बाद सौम्या गुर्जर को पत्स से निलंबित कर दिया गया फिलाल गूसकान की जाच शुरू हो गई है महंगे पेट्रॉल और डीजल के मुद्दे पर मोधी सरकार के खिलाफ कॉंग्रेस ने खोला मोर्चा देश भर में पेट्रॉल पंपों पर कॉंग्रेस कारेकरताओं ने किया प्रदर्शन पेट्रॉल और डीजल की लगातार बढ़ती कीमतों के खिलाफ कॉंग्रेस ने आज देश भर में प्रदर्शन किया कॉंग्रेस नेता और कारिकरता पेट्रॉल पंप पर जाकर अपना विरोधर्ज करते रहे कहीं पेट्रॉल पंप पर धरना दिया गया तो कहीं सड़क पर अब देखिए अमरित सर से ये तस्वीर यहां तो प्रदर्शन के दोरान एक कार में ही आग लग गई जिसके बाद यहां अफरा तफरी मच गई आज पेट्रॉल के दाम में 28 पैसे और डीजल के दाम में 29 पैसे की बढ़ोतरी हुई है दिल्ली में पेट्रॉल 95 रुपे 85 पैसे और मुंबई में 102 रुपे 10 पैसे प्रत लीटर हो गया है हेदरबाद में कुछ यूबकों ने जन्मदिन पार्टी के बहाने उड़ाई कुर्णा नियोमों की धज्या नौ लोगों पर हुआ केस दर्ज गले में बड़ी सी माला और हाथ में लहराता हुआ तलवार वाइरल हो रहा ये वीडियो हेदरबाद का है वीडियो में भीड के बीच चार-पांच लोग हाथ में तलवार के साथ डांस कर रहे हैं वीडियो हेदरबाद के हबीब नगर इलाके का है बताया जा रहा है कि जन्मदिन की पार्टी के नाम पर भीड जुटी और फिर गाने की धून पर इस तरह से लोग नाचते गाते दिखे वीडियो के वाइरल होने के बाद पुलीस जागी और नौ लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर दिया है कोरोना अभी तक गया नहीं है ऐसे में इस तरह किलाफ परवाही काफी भारी पढ़ सकती है वैसे भी हैदराबाद समय दक्षिन भारत के कई शहरों में कोरोना की स्तिती बहुत ज्यादा खराब है बिहार की राजधानी पत्ना में खुलेयाम घूम रहे हैं चेन जपत्मा पत्ना के पौश इलाके में पूजा करने गई महिला के साथ बीच सड़क पर लूट पाग सिक्योरिटी कैमरे में इन तस्वीरों को ध्यान से देखी धुनली सीन तस्वीरों में एक महिला सड़क किनारे चलती दिखाई देगी तभी बाइक पर ये दो लोग आते हैं और महिला के गले से चेन जपत कर भागे इस हमले में महिला सड़क पर गिर जाती है पत्ना के पौश इलाके में राजिंदर नगर रोड पर ये वारदात हुए ये महिला वर्ट सावित्री पूजा के लिए घर से निकली थी हाथ में पूजा की थाली थी लेकिन पीछे से ये बदमाश आ गए स्थानिये लोगों का अरोप है कि पत्ना के इस इलाके में आए दिन छपत्मार बेटी बहुओ को इसी तरह निशाना बना रहे हैं और पुलिस बस जाज की बात कहकर भरोसा दे जाती है दिल्ली के नजबगड इलाके में दर्दनाग हाथ सा तेज रफतार डंपर की चपेट में आकर एक ही परिवार के चार लोगों की मौत हाथ सा सीची टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुआ सिक्योरिटी कैमरे में कैद हुई ये तस्वीरे उस वक्त की है जब तेज रफतार डंपर ने पहले कुछ लोगों को कुछला फिर यहां खडी गारियों को टक्कर मारी डंपर की चपेट में एक ही परिवार के पांस सदस्य आये उनमें से चार की मौत हो गई है ये हाथसा आज सुबह हुआ ये परिवार सुबह अपने बच्चों के साथ गुरगाओं में शीतला माता केद दर्शन के लिए जा रहा था पुलिस के मताबिक डंपर का ड्राइवर बहत खतरनाक स्पीट पर डंपर चला रहा था इसलिए ये हाथसा हुआ पुलिस ने डंपर के ड्राइवर को गिरफतार कर लिया है मानसून ने पकड़ी रफतार मुंबई समेट महराश्च के बाद मतप्रदेस और गुजरात में पहुचे मानसून के बादल जब से मानसून मुंबई पहुचा है यहाँ ऐसे ही सडकों पर भरा पानी लोगों की मुश्किले बढ़ा रहा है अब मुंबई के अलावा मानसून गुजरात पहुच गया है तैसमय से साथ दिन पहले ही मानसून के बादल गुजरात में बरसना शुरू हो गए है मौसम विभाग के मुताबिक बंगाल की खाडी में उत्तर पस्चिम के तरफ कम दबाव का छेतर बन रहा है इससे ओरीसा और गंगा से लगे पस्चिम बंगाल के इलाकों में तेज बारिश की संभावना है दिल्ली यूपी में भी मानसून से पहले बारिश वाला मौसम कल शाम से देर रात तक बना रहा इसकी अलावा मौसम विभाग ने बिहार में खराब मौसम का अलट जारी किया है सोलह जिलों में आस्मान से बिजली गिरने का खत्रा बताया है उत्राखंड के रानी खेत में तेज बारिश के बाद आया बड़ा सेलाव बिंसर महादेव मंदीर परिशर पूरी तरह पानी में दूबा पानी की ये आवाज सुनिए कि गरजना बता रही है कि पानी जब सेलाव बन कर आता है तो कितने खतरनाक हालाद पैदा कर देता है तस्वीरें उत्राखंड के रानी खेत भी है और ये यहां का बिंसर महादेव मंदीर है कल यहां इतनी तेज बारिश हुई कि मंदीर के अंदर फ्लेश फ्लड़ यानि अचानक बाल जैसे हालाद बन गए मंदीर के ज्यादा तर हिस्से पानी में आधे डूब गए दरसल पहाडों पर तेज बारिश हुई और ये पानी जब मिलकर नीचे आया तो यहां मंदीरों, दुकानों, सडकों सब जगे आफ़त ले आया मेहुल चौकसी के बाद अब मेहुल की पत्नी प्रीती चौकसी की तलाश में प्रवर्तनी देशा ले बैंक घोटाले मामले में प्रीती को भी मोटी रकम मिलने के आरोग कुछ दिन पहले तक प्रीती चौकसी इसी तरह आपने आरोपी पती मेहुल को बेकसूर बता रही थी लेकिन अब खुद प्रीती की एडी को तलाश है एडी ने प्रीती चौकसी को तीन बार पूस्ताच के लिए सम्मन जारी किया था लेकिन वो हाजिर नहीं हुई घोटाले का पैसा दुबई की जिन कम्पनियों में गया उन कम्पनियों से घोटाले के पैसे का लाब प्रीती चौकसी को मिला प्रीती चौकसी का नाम प्रीती प्रदोत कुमार कुठारी भी बताया जाता है प्रीती चौकसी बेल्जियम की नाग दिखे प्रवर्तन दिये शाले प्रिती चौक्सी की भूमिका के बारे में चांच कर रहा है और आने वाले दिनों में कोर्ड के सामने प्रिती चौक्सी के खिलाब बियारो पत्र पेश किया जा सकता है जो मुकश्मीर के बारा मुला में देर रात लगी बीशन आग फायर ब्रिगेड और पुलिस के साथ सेना के जवानों ने आग से बचाई कई लोगों की जान एक धरजन से जादा गर तबाह जो मुकश्मीर के बारा मुला में देर रात ऐसी बैंकर आग लग गई इन लब्टू ने यहां पचास से जादा गरों को अपनी चपेट में ले लिया जैसे ही यहां आग लगी अफरा तफरी मच गई अब देखिए इस आग से बारते सेना के जवानों ने भी कैसे टक कर ली गर में आग की लब्टू ऐसी हैं कि पूरा गर बटी बना हुआ है और सेना का ये जवान अपनी जान जोखम में डालकर यहां पानी से आग बुजा रहा है दमकल विबाग के साथ सेना के जवानों की ये महनत रंग लाई और समय रहते आग पर काबू पा लिया गया बारमला के नूर भाग में लगी इसाग में रात को ही काबू पा लिया गया लेकिन कई गर इसमें जल गए हलांकि समय रहते लोगों को यहां से सुरक्षित निकाल लिया गया आप देख सकते हैं कि कैसे रोड पर पानी के बीच गार फसी है और राहत बचाओ का दस्ता कार में फसे लोगों को निकालने की मशक्कत कर रहा है तस्वीरें अमेरिका के वर्जीनिया प्रांथ की हैं जहां अचानक आए पानी की वज़़े से कार सवार परिवार सहित फद गया मोटर बोट की मदद से सब को बचाया गया अलग अलग कारों में फसे कुल सत्रह लोगों को इस तरह से रेस्क्यू टीम ने सुरक्षित निकाला मौसम के अलर्ट की अंदेखी करना कितना खतरनाक हो सकता है इन तस्वीरों के जरीए आप समझ गये होंगे अपने देश भी भी कई जगा बारिश हो रही है इसलिए घर से निकलने से पहले बारिश के पानी की पूरी जानकारी ले के निकलें अपको रखे आगे अबाँ अपको रही है झाल झाल